फर्स्ट नेव प्रस्ण है कि फोटोन का बिराम द्रब्यमान क्या होता है सुन्या अनांत नौदसलों एक गुने दसके पर माइनस एक तीस के जी एक दसके छो गुने दसके पर माइनस सताइस के जी तो सभी को मालू होगा है हंडे परसेंट भी द्यार्थी को मालू होगा कि फोटन का बिराम द्रब्यमान जो दोस्तों होता है वहस सुनने होता हैन। अपसर नमर जो A है बिलकुल ही राइट एंसर होगा जिन भी दोस्त का उपसर नमर है। बिल्कुल निस सही नसर है और बात करें फोटोन की कूल उर्जा जो होती है वह एच न्यू के बराबर होती है याद रखें काफी मत्मूर सबार है कि फोटोन का कूल उर्जा कितनी होती है तो एच न्यू के बराबर होती है जहां न्यू यह अब रिती है और यह पलांक इस्त दो आपको बताना चाहते है कि सोर उर्जा का मुख्य सोर्वत जो होता है दोस्तो वह नभीक्य संवाइट यह होता है और हाइडोजन का घाताए यह फिए क्लाइन के साथ इसका राइट एंसर हो जाए जिन भी दोस्त का अप्सान नमबर डी है बिल्कुल ही सही एंसर हो जेगा और यहां पे ठोड़ना प्रस्ण है कि बीधूत का सबसे आच्छा चालक निमने में कौन है चांदी तामबा सोना जास्ता तो यहां पुछा कि सबसे मुक्त अवास्ता में पाई जाने वाल एक तत्त होता है जो कि इसका संचारा नहीं हो पाता है सोना का यादरेकं और एक प्रस्ण पूछे जाता है कि । के पीटल का गिन-किन धात्कू से मिलकर बनावाता है तो एक ट्रिक होता है पिता जी तो पीशे पितल तो से तंबा और जय शिच्चता से बनावाता है पितल याद रिखे काफी मतमोर्ण सवाल है और यहां पे आवेश का प्रिश्ट घणत्वा बराबर होता है दोस्तो तो Cool harvest अफन कूल चेतरफल Killing idle अवैस अपन कूल आयतन को आएटन तो आपको बताना चाहते हैं तो अपसर नमर जो B है बिल्कुल ही राइट अंसर हो जाएगा जीन भी दोस्त का अपसर नमर B है बिल्कुल ही सही अंसर हो जाएगा और अवेस का जो मातरक होता है वह कूलाम होता है याद रखेगा और जो अवेस पर जो चार्ज होता है वो एक दसना चोग उन्हें दस के पार माइनस 19 कूलम होता है याद रखे काफी मात्पूर सवाल है और ये जो प्रस्ण है इसे रिलेटेड आपको 304 परस्णों तर बताएंगे ताकि बोर्ड इक्जाम में अब एक भी परस्णों तर ना छुटे हमारा लक्टे है सब्जेक्टिम में भी 75 में 35 और अबजेक्टिम में भी 35 में 35 यादि कि 70 में 70 पतर हमको चाहिए इसल आपसे निए कि 100% आप पर विश्वास है कि आप लाएंगे ही और यहां पर प्रस्ण था कि कार्बन परतिरोध का रंग कोड में पीला रंग का मान क्या होता है दोस्तों तो बताना चाहते हैं दोस्तों कि काला रंग जो होता है उसका मान इसका कलर कोड में जीरो होता है काला रंग का जीरो याद रखेगा और एक किस का होता है एक जो होता है वह कलाई या भूरा रंग का होता है और लाल जो होता है वह दो का होता है लाल का दो और तीन जो होता है वह नारंगी का होता है और बाचा डी तो यह पीरा रंग का हो जएगा यह प् पुछता है कि हारा रंग का कलर कोड में इसका मान क्या होगा तो हारा रंग का पांच होता है याद रिखेगा तीन यह नारंगी का होता है और लाल का दो होता है और एक जो होता है वह भूरा या कलाई का होता है और चार जो होता है यह पीला रंग का होता है जीन विदुस्त क दोस्तो जल्दी से कमेंट बक्सपे इसका राइट अशर चाप दीजे गोली की तरह की त्यारी कैसी चल रही है जल्दी से अपना इंसर जल्दी से टाइप कर दीजे उमीद करते हैं अब तक आपका इंसर भी आ गया होगा कि विधुत्य दिविध्रो अगोर्न का जो एस आयमातरक दोस्तो जो होता है वो कुला मीटर स्क्वार होता है निकि जिन भी दोस्त का अप्सन नमबर B है बिल्कुल ही सही अंसर होजेगा और बात करें ये तो प्रश्णे 100% पूछा जाता है कि वन अपन फोर पाई एपसालन नॉट का मान क्या होता है दोस्तो जल्दी से अपना एंसर टाइप कर दीजे कमेंट बाक्स में कि फोर पाई एपसालन नॉट का मान क्या होता है तो इसका जो मान होता है दोस्तो तो एपसाला नट का जो मान होता है दोस्तो वह 8.85 गुने 5 के जगा पर दो भी लिखा जा सकता है और 8.85 गुने 10 के पावर माइनस 12 न्यूटा मीटर स्कार प्रती कुला में स्कार हो जाएगा ये भी याद रखेगा दोनों में से एक सवाल आपके बोड़ी जामे सेम टू सेम रहने वाले हैं तो चलिए अब नेक्शन प्रस्ट को देखते हैं और ये जो प्रस्ट काफी मतमूर्ट सवाल है कि दो उत्ता लेंस प्रस्पर संपर्क में रखे हैं तो सम्तूले लेंस क्या होगा तो हम अगर हमारा सेशन अगर पहले देखे होंगे तो आपको मालम होना चाहिए कि जैसा उसका परिवार रहेगा जैसा उसका जात रहेगा तो वैसे ही वो भी पैदा लेगा ठीक तो उत्ता लेंस जो है यानि कि दो उत्ता लेंस है इसको जब संपर्कित करते हैं आपस में जब मिलाते हैं त वोहीं उत्यालेंज की जिगहर पर वहां पर भी और लेंज की निर्मार होता दोस्तो यानि की option नमर जो ये हैं बिल्कुल ही राइट एंसर होठेगा कि दो उत्याल स्क्राइब होठेगा और चाणल पर नए जुड़े हो तो चाल को ज़रूरर स्प्राइब कर लिजए कि क्योंकि और बोड एक्जाम काफी में नजदीक है और अगर आप हमारे साथ लगतार जूरे रहते हैं तो बोड एक्जाम में लगभग 70 में 70 फिजिक्स में जरूर लाने का आप परियास करेंगे यानि कि हमारे साथ बने रही आगा तो आप ला सकते हैं बिल्कुल 100% में पर्कास के कौनिका सिधान्त के पर्थिपादक थे हाइज नियूटन फ्रेण और मैकसवेल यह तो परस्ण दैखते हैं आप जलदी से टाइप कर देंसेर लेगा एकि जल्दी साब से पहले comment box में इसका answer देंगे तो आप जल्दी से comment box से ittसका राइट एंसर दे दे दीजिए कि मूल गेट यानि की basic gate कौन कौन से होते हैं दूस्तो जल्दी से type कर दीजिए तो अब तक आपका answer भी आगया हुगा दोस्तो कि मूल गेट यानि कि बैसिक गेट जो होती है क्या होती है एंड और नेंड नौर और नौट और एंड और नौट तो बता दें आपको कि मूल गेट जो होती है यानि कि बैसिक गेट जो होती है इसलिए बताने का मकसद यहीं है, कि और गेत का जो बुलिय बेंजेक होता है, और का, और का, A और B, बराबर Y, और से ही बना है नौर, तो नौर का हो जाएगा, जहां N जूड़ेगा, वहां बार जूड़ जाएगा, तो A और B, बराबर Y, यानि कि, N का मतलब ही बार होता है दोस्तो, और N हो जाएगा, तो N का जो होता है दोस्तो, A डॉट हो जाएगा, A और B, बराबर Y, और वहां ही N से ही बना है, नेंड, तो नेंड जहां जूड़ेगा, वहां जाहिल सी बात है, वहां बार त जूड़ेगा ही, तो A.B बराबर Y, इस परकार से, नॉट का नहीं होता है, दोस्तों, नॉट का नहीं होता है, यह भी याद रखेगा, तो इस परकार से आप ग्याद कर सकते, किसी भी कोसर में ऐसा है, आएगा, तो 100% गरांटी के साथ का सकते हैं, कि आपका यह भी परस्णोता ना चुटेगा, यह निकि 5 परस्णोता इससे रिलेटेड पूछे जाता है, ताकि बोडिक जामें इससे रिलेटेड ना चुटे, तो 5 आपको इस सामने आ चुका है, एक मुल गेट यह निकि बैसी गेट कौन-कौन से होते हैं, और इसका बुलिये बेंजक आपको ग्यात हो गया होगा, और यह जो प्रस्णे काफी मत्मूर है, कि ताप बढ़ाने पर और चाला का परतिरोध क्या होता है, बढ़ जाता है, घर जाता है, कहीं बढ़ता है, कभी घरता है, और डी है, और पड़िवर्तित रहता है, दोस्तों, तो उमीद करते हैं, अब कारे इंसर अब तक आ गया होगा, तो जब ताप बढ़ाते हैं, तो और चाला का परतिरोध क्या होता है, और चल लगा, यानि कि आर कारे इंसर का, वह घरतने लगता है, यानि कि इंक्रीज करने लगता है, यानि कि अप्सन अब जो, शोरी, डिक्रीज करने लगता है, यानि कि घरतने लगता है, यानि कि अप्सन अब जो बी है, बिल्कुल ही राइट एंसर हो जाईगा, जीरो से एक एके बीच ही होता है यानिकि जीन विदोस्त का option number B है बिल्कुल ही सही answer हो जेगा जीन विदोस्त का option number B है बिल्कुल right answer हो जेगा तो चलिए अब next प्रस्ण को देखते हैं और ये जो प्रस्ण है काफी मतपूंट सवाल है कि न्यूट्रोन का खोज का स्रे जाता है न्यूट्रोन का तो एक के ट्रीक होता है ये ट्रीक अगर जान लिए तो आप जीनगी में कभी नई भूल पाएंगे इसे इलेक्ट्रोन के खोज करता टॉम्सन हो जाएगा और पर से प्रट्रन का खुच करता गोल्ड एस्टीन ना से नूट्रन और चा से चेडविक तो इलेक्ट्रन की खुच करता टॉम्सन प्रट्रन की खुच करता गोल्ड एस्टीन और नूट्रन की खुच करता जेम्स चेडविक तो चेडविक हो जाएगा तो अब तक आपका answer भी आ गया होगा कि neutron की खुचकरता का सरे किसे जाता है तो Thompson को जाता है यहाँ आप्साण नमबर जो a है बिल्कुल ही right answer हो जाएगा जीन में दोस्त का option number a है बिल्कुल सही answer हो जाएगा और चेडविक जो होते हैं ये नूट्रॉन के होते हैं याद रखे काफी मत्पूर सवाल है और यहाँ पर प्रशन है कि इन में से कौन अवेस रही थे यानि किसमें अवेस नहीं होते हैं दोस्तो अलफा कॉर्ण बीटा कॉर्ण फोटॉन कॉर्ण या फोटॉन तो बताना चाहता है फोटॉन और फोटॉन कॉर्ण में काफि कश्व को कान्फ्यूज होता होगा तो आपको किस विडियो के माधियम से इस प्रशन के माधियम से आपको इसका clear भी हो जाएगा तो जहाँ photon होगा वह right answer नहीं होगा तो photon korn के साथ इसका right answer चला जाएगा यानि कि अभीस रहित जो होता है वह photon korn ही होता है यानि कि C इसका सही answer हो जाएगा तो चलिए next प्रस्ण को देखते हैं और यहां पर जो प्रस्ण है कि और gate का बुलिये बेंजग क्या होता है यह तो देखते हैं एक सह यानि कि 1000% विद्यार्थी का answer आ गया होगा यानि कि सही answer तो और gate का बुलिये बेंजग जो होता है दोस्तों वह A और B बराबर Y यानि कि एक साथ इसका right answer चला जाएगा और यह जो होता है यह and एन्ड के लिए होता है and gate के लिए और nor के लिए जो होता है इस पर बाद चल जायगा और नेक के लिए इस पर बाद चल जाएगा इस वरकार से आप गयाद कर सकते थे विलकूल ही आसानी से तो आज का 60 परस्ट को देखते हैं इसका अगर PDF चाहते हैं दोस्तो PDF फिरी में ही आपको PDF दिया जाएगा ताकि आपको अब प्रेक्टिस की जरूरत है तो जितने प्रेक्टिस करेंगे उतना ही आपको अच्छा रिजल्ट होगा तो प्रेक्टिस दकी अप सक्सेस अगर प्रेक्टिस करते हैं तो आपका रिजल्ट बहुत ही बेतर होने वाला है तो इसका PDF चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बक्स में लिक दिया गया है टेलिग्राम से जूरकर इसका PDF डाउलोड कर सकते हैं बिल्कुल फिरी में ही तो चलिए नेक्ट प्रस्ण में देखते हैं और यहां पर प्रस्ण के परकास तंतो यानिकि अप्टिकल फाइवर का सिधान्त अधायत होता है विवर्तन व्यतिकरन पूर्ण अंतिक परवर्तन अपवर्तन तो प्रकास तंतो यानिकि अप्टिकल फ और सी है बिल्कुल ही राइट अंसर होज़ेगा विवर्तन में तो प्रकास का तिक्ष किनावर से मुरना ही विवर्तन कहलाता है और यह तो चिरिया का रंग निधायत होता है ब्यतिकराण से अपवर्तन में जब कास की सिले में जब छड़ी को डुबाते हैं तो वह अपवर् नमर सी इसका सही अंसर होज़ेगा और यहां पर जो प्रस्ण है यह तो काफी मत पूंट सवाल है कि माडलन के बीप्रित पर्थिकिरिया को क्या कहते हैं बी माडलन प्रेशन रिमोट ट्रेसिंग एफेक्स तो यह प्रस्ण देखते हैं आपका एंसर भी आ चुका होगा कामेंट बक्स के माध्यमसे और कमेंट्बक्स में भी आपको पीनًअ कर दिये जाएगा टेली ग्राम का रिंक और डिस्क्रिम्ट बक्स में तो यह ही जाएगा टेलेगराम का लिंक और यहां पर जो प्राश्ने के भूत रंगों का ध्रूमड होता है प्रिथवितल के किसी बिदी समय साथ डिग्री के कोड़ पास लंबवत या समरांतर तो अपका एंसर अब तक आगे होगा जल्दी से कमेंट बक्स में इसका राइट एंसर दाग दिजिए गोली की तरह की भूत रंगों का ध्रूमड क्या होता है तो प्रिथवितल के क्या होता है तो क्या होता है इसमें कि यह प्रिथवितल के 90 डिग्री पर होता है तो 90 डिग् प्रष्ण फाल इसे रिलेटर एक से दो प्रस्ण तर हंडेफ परसेंट बोड इकजाम में इस सालर रहने वाले हैं उपयुक्त लेंज होता है। तो दिर्ग दिरिश्टी दोस्तम उपयुक्त लेंज जो होता है दोस्तों वह उतल के सांथ इसका राइटे से चला जाएगा यानिकि सी इसका सही एंसर हो जाएगा और निकट द्रिश्टिक जब दिर्ग कहेगा तो उत्ताल एंसर हो जाएगा अगर वहीं निकट कहेगा तो वहाँ उत्तालेंस हो जाएगा अगर जार दर्शता कहेगा तो वहाँ बाइफोका लेंस का उप्योग होता है और अब इन दुकता में भीलनाकार लैंस का उप्योग होता है दोस्तु नेक्स्ट प्रास्ने की छामता का यैस आई मात रख क्या होगा यह तो हंडे परसेंट भी ध्याँथी कमालों की इसका एंसर क्या होना चाहिए तो लैंस की च्छामता का जो एसाई मातरक होता है वह डायप्टर के साथ इसका राइटेंस वर होजेगा जिसे बरे डी से सुचित करते हैं और उर्जा का मातरक जूल और केंडेला जोती ती बिरता का प्रकास के जोती ती बिरता का मातरक केंडेला वाट जो होता है वह सकती का मातरक होता है उमीद करते हैं आपको यह सेसन अच्छी लगी होंगी इसका पीडियाफ जरूर डाउनलोड करिएगा अगर यह सेसन आपको जीएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडिये में आज के लिए इतना ही थैंक यू